आगे और SEBI ने डीलिस्टिंग के नियमों में किया है थोड़ा संशोधन। किस तरह के संशोधन है और किस तरह के बदलाव होने जा रहे हैं इन नियमों में, आइए जान लेते हैं। आशीष हमारे साथ जुड़ रहे हैं, डिटेल्स लेकर आशीष बताएं।
सर, प्रमोटर्स और कंपनीज के लिए डीलिस्टिंग की प्रक्रिया थोड़ी सी आसान हो गई है। पहले क्या होता था कि रिवर्स बुक बिल्डिंग होती थी और फ्लोर प्राइस उससे पहले तय किया जाता था, रिवर्स बुक बिल्डिंग में टेंडर किए जाते थे स्टॉक्स और फिर उसके हिसाब से डीलिस्टिंग का प्राइस निकलता था। लेकिन अब ऐसा कर दिया SEBI ने कि एक और विकल्प, एक और मैकेनिज्म दे दिया है कि आप जो फ्लोर प्राइस होता है इससे ऊपर अगर 15% का प्रीमियम दे दिया जाए तो फिक्स्ड प्राइस पर डीलिस्टिंग की जा सकती है। इसके अलावा अगर आप देखें तो ये जो फ्लोर प्राइस है इसके कैलकुलेशन के मैकेनिज्म में भी थोड़ा सा बदलाव किया है। पहले क्या होता था कि पब्लिक अनाउंसमेंट के दिन से ही यहाँ पर अगर आप देखें तो अब इसको कैलकुलेट किया जाएगा। इससे पहले बोर्ड अप्रूवल मिलने के बाद होता था, तो इसमें एक फर्क देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर आप देखें तो काउंटर ऑफर के लिए पहले शर्त थी कि 90% लोगों को टेंडर करना चाहिए, अब इसे घटाकर 75% कर दिया है। हालांकि डीलिस्टिंग के लिए अगर आप देखें तो इसके लिए एक शर्त यह भी कि 50% मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डर्स को इसमें टेंडर करना चाहिए, तभी अगर आप देखें तो यहाँ पर आप रिवाइज्ड ऑफर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप देखें तो काफ़ी सारी कंपनीज ऐसी हैं जो इन्वेस्टमेंट और होल्डिंग कंपनीज हैं, तो इसके लेकर भी थोड़ा सा नियम आसान कर दिया गया है। यानी अब ये अपने जो शेयर्स हैं, अपनी होल्डिंग्स इसे ट्रांसफर कर सकते हैं या फिर कैश पेमेंट करके भी शेयरधारकों को इसे डीलिस्टिंग कर सकते हैं। तो प्रमोटर्स और कंपनीज के लिए अच्छी खबर है जहां पर डीलिस्टिंग की प्रक्रिया काफी सरल कर दी गई है।
हम्म डीलिस्टिंग प्रोसेस को काफ़ी सरल कर दिया गया है। अब देखते हैं, कुछ काफ़ी लंबे चौड़े नाम हैं जो काफ़ी समय से इंतज़ार भी कर रहे हैं, बीच में दो तीन फेल्ड डीलिस्टिंग्स भी लाए हैं, शायद इनके लिए थोड़ी सिंप्लीफिकेशन हो जाए सर।
हम्म, हाँ, फिक्स प्राइस में हम कर पाएंगे। हम्म, तो पहले तो ये कि 50% जो मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डर उनको तो करना ही पड़ेगा, और दूसरा है कि नब्बे परसेंट के बजाय पचहत्तर परसेंट ही हुए तो भी चल जाएगा काम, तो फ्लोर प्राइस पे कर लीजिए ऐसा
हाँ हाँ, फ्लोर प्राइस से 15% का प्रीमियम दे दो, हाँ, फिर रिवर्स बुक बिल्डिंग की जरूरत नहीं है, फिक्स प्राइस पे हो जाएगा।
प्रीमियम देना पड़ेगा। अच्छा, ओके, चलिए इंटरेस्टिंग है, देखते हैं क्या कुछ बदलाव होते हैं। लेकिन एक इन्वेस्टमेंट कंपनी के डीलिस्टिंग नियमों में बदलाव की बात कर रहे हैं, वो भी होने जा रहे हैं।
हाँ हाँ।
चलिए बढ़िया, तो ये सारे के सारे एक्शन हैं जो आपके सामने होते दिख रहे हैं, ये है आपके लिए। इस बीच बैंक निफ्टी।